दोस्तों, अगर आप भी PF अकाउंट होल्डर हैं, आपका भी PF अकाउंट है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि PF अकाउंट जो है क्यों इंपॉर्टेंट है, PF अकाउंट जो आपका रहता है उस पर आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, पांच फायदे आपको बताऊंगा। तो अगर आप भी एक PF अकाउंट होल्डर हैं तो ये वीडियो पूरी देखना, इस वीडियो को शेयर करना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज बेस्ड वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए अब वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले हर बार की तरह नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Technology up. चलिए अब जो है वन बाय वन पांचों जो बेनिफिट मिलते हैं, पांच जो फायदे होते हैं PF अकाउंट के, वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे बड़ा जो फायदा PF अकाउंट पर होता है वो ये है कि आपका जो पीएफ का जो पैसा रहता है उस पर सरकार की दूसरी स्कीम के मुकाबले ज्यादा आपको इंटरेस्ट मिलता है, यानी कि ब्याज मिलता है। अभी करंट में सरकार ने ऐलान किया है, EPFO ने डिसाइड किया है, EPFO की सीबीटी की मीटिंग में कि EPFO फाइनेंशियल ईयर 22-23 का जो इंटरेस्ट देगा, यानी कि जो ब्याज देगा, वो 8.15 की दर से देगा। पीएफ के अलावा अगर सरकार की दूसरी जो स्कीम है उनके इंटरेस्ट यानी कि ब्याज की बात करें तो जैसे कि अगर आपके पास ppf अकाउंट है उस पर अभी करंट में 7.1% जो है इंटरेस्ट यानी कि ब्याज मिल रहा है, सुकन्या समृद्धि पर 8 पॉइंट के आसपास मिल रहा है और आरडी अगर करवाते हैं तो वहां पर 5 से 7% मिलता है, एफडी कराते हैं उस पर भी इतना ही मिलता है। और भी काफी सारी जो स्कीम है उनके मुकाबले अगर कंपेयर करें तो जो आपका PF अकाउंट रहता है, जो आपका पीएफ का पैसा रहता है, उस पर आपको बाकी स्कीम के मुकाबले काफी अच्छा जो है इंटरेस्ट यानी कि ब्याज मिलता है, जो कि अभी करंट में फाइनेंशियल ईयर 22-23 का जो 8.15 की दर से यानी कि अभी डिसाइड हुआ है और जल्दी पीएफ खाता धारकों के अकाउंट में क्रेडिट होना भी शुरू हो जाएगा। तो पहला तो बेनिफिट ये है। अब बात करते हैं दूसरे बेनिफिट की। दूसरा बेनिफिट ये है कि अगर आप एक PF अकाउंट होल्डर हैं तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि आपका जो बेसिक प्लस जो डीए रहता है उस पर 12% आपका पूरा का पूरा आपके PF अकाउंट में जमा हो जाता है और कंपनी जो 12% देती है उसमें से 8.33 ईपीएस में चला जाता है, यानी कि पेंशन कंट्रीब्यूशन में यहां पर आ जाता है और बचा 3.67 वो आपके PF अकाउंट में हो जाता है, यानी कि नियोक्ता शेयर में आ जाता है। तो यहां पर दूसरा बेनिफिट ये मिलता है कि अगर आपकी टोटल सर्विस, चाहे आपने एक कंपनी में काम किया हो या फिर मल्टीपल कंपनियों में काम किया हो, अगर आपकी टोटल सर्विस 9 साल 6 महीने से ज्यादा की हो जाती है तो फिर आप जो है EPFO से हर महीने पेंशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जब आप 58 साल के होंगे तब आपको EPFO की तरफ से हर महीने पूरी लाइफ टाइम तक जो है पेंशन मिलेगी। ईपीएस 95 पेंशन स्कीम के तहत मिनिमम पेंशन एक हजार रुपए है। 2014 में डिसाइड हुआ था, ऐलान हुआ था कि मिनिमम पेंशन एक हजार रुपये मिलेगी। अगर आपकी पेंशन ज़्यादा कैलकुलेट होती है तो फिर आपको ज़्यादा मिलेगी, बट एक हज़ार रुपये से कम पेंशन अगर कैलकुलेट होती है तो आपको मिनिमम पेंशन एक हज़ार रुपये तो मिलेगी मिलेगी। तो ये भी एक अच्छा फ़ायदा है कि अगर आपकी 9 साल 6 महीने से ज़्यादा की सर्विस हो जाती है तो आप EPFO से हर महीने पेंशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाते हो और आपको पूरी उम्र जो है पेंशन देता है epfo जब आप अट्ठावन साल के हो जाएंगे तब। बाकी अगर आप 50 साल की उम्र में रिटायर हो जाते हैं तो भी आप ईयरली पेंशन यानी कि रिड्यूस पेंशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। तो दूसरा बेनिफिट ये है कि आपको epfo की तरफ से पेंशन भी मिलती है। अब चलिए बात करते हैं तीसरे बेनिफिट के बारे में। तीसरा बेनिफिट ये है कि आपका जो पीएफ का पैसा रहता है उस पर आपको जो है tax exemption under section 80C of IT act, यानी कि आईटी अधिनियम की जो धारा है 80C के तहत जो है टैक्स में जो है पीएफ खाता धारक को जो है छूट मिलती है। तो ये भी एक बेनिफिट मिलता है पीएफ खाता धारक को। और चौथा जो फायदा है वो ये है कि अगर आप बेरोजगार हो जाते हो या फिर जो है कोई महामारी आ गई या फिर अभी आप करंट में कहीं पर नौकरी कर रहे हो और आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है, तो आपका जो पीएफ का जो पैसा रहता है उससे आप एडवांस में पीएफ का पैसा विड्रॉ कर सकते हो। यानी कि नौकरी करते करते अगर आपको कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ गई और आपका पीएफ का पैसा जमा हो रहा है, आपका पीएफ का पैसा आपकी सैलरी से कट रहा है, तो आप एडवांस में भी अपना पीएफ का पैसा विड्रॉ कर सकते हो। चाहे आपकी जो है खुद की शादी के लिए निकालना हो या फिर जो है आपके बेटा बेटी या भाई बहन है उसकी शादी के लिए या फिर होम कंस्ट्रक्शन के लिए या फिर बीमारी के लिए या फिर कोई महामारी आ गई है, किसी भी तरीके से अगर आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाती है तो आपका जो पीएफ का पैसा रहता है उसको आप एडवांस में भी विड्रॉ कर सकते हो। और अगर आप बेरोजगार हो गए हो तब भी आप जो है अपना पीएफ का पैसा विड्रॉ कर सकते हो। तो ये भी एक बेनिफिट मिलता है पीएफ खाता धारकों को। एडवांस में पीएफ का पैसा निकालने के लिए जो है फॉर्म 31 अप्लाई करना पड़ता है और फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए जो है फॉर्म 19 टेन सी अप्लाई करना पड़ता है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा कि अगर आपकी 9 साल 6 महीने से ज़्यादा की सर्विस हो जाती है तो आप पेंशन के लिए एलिजिबल हो जाते हो, तो उसके लिए आपको मंथली पेंशन फॉर्म 10 डी अप्लाई करना पड़ता है। मैंने पिछले पॉइंट में बताना मैं ये बात भूल गया, ठीक है। तो चार बातें हो गई। अब पांचवी बात जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि भगवान ऐसा किसी के साथ भी ना करे, बट जो बेनिफिट दिया जाता है सरकार की तरफ से, epfo की तरफ से, वो आपको पता होना जरूरी है अगर आप एक PF अकाउंट होल्डर हैं तो। अगर नौकरी करते समय पीएफ खाता धारक की डेथ हो जाती है तो epfo की तरफ से उसका जो भी उत्तराधिकारी, कानूनी उत्तराधिकारी रहता है, उसका जो भी नॉमिनी रहता है, उसको जो है epfo की एक ईडीएलआई स्कीम है, यानी कि employee deposit link insurance scheme, उसके तहत उसका जो भी नॉमिनी रहता है, उसका जो भी जो है कानूनी उत्तराधिकारी रहता है, उसको ईडीएलआई स्कीम के तहत मिनिमम 2.5 लाख रुपए, मैक्सिमम 7 लाख रुपए तक का जो है पैसा मिलता है, यानी कि उसका जो भी नॉमिनी रहता है उसको बेनिफिट मिलता है मिनिमम 2.5 लाख रुपए और मैक्सिमम 7 लाख रुपए तक के बीच में अमाउंट मिलती है। तो ये भी एक जो है काफ़ी अच्छा बेनिफिट दिया जाता है epfo की तरफ से। और सबसे अच्छी खास बात जो epfo की ईडीएलआई स्कीम है, जो कि इंश्योरेंस होता है पीएफ खाता धारक का, उसके लिए पीएफ खाता धारक को जो है एक भी पैसा अपनी जेब से नहीं देना पड़ता। ये बाय डिफॉल्ट जो है पीएफ खाता धारक का जो है इंश्योरेंस कर दिया जाता है जैसे ही वो पीएफ मेंबर बनता है। पांच बेनिफिट मैंने आपको बता दिए। चलते चलते एक बात और मैं आपको कहना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने अपने PF uan account के साथ नॉमिनी ऐड नहीं किया है तो कर लीजिए, अदरवाइज आगे चलकर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। भगवान ऐसा ना करे, अगर किसी पीएफ मेंबर्स की डेथ हो जाती है तो अगर नॉमिनी ऐड नहीं रहता तो फिर जो है जो उसका जो भी कानूनी उत्तराधिकारी रहता है, उसका जो भी फैमिली मेंबर रहता है, उसको पैसे क्लेम करने में काफ़ी ज़्यादा समस्या आती है। और नॉमिनी ऐड रहता है तो किसी भी तरीके का कोई भी जो है दिक्कत नहीं होती और तुरंत वो जो है क्लेम कर सकते हैं। और जो भी पीएफ खाता धारक का जो पैसा रहता है, जो भी ईडीएलआई का जो बेनिफिट मिलता है, तुरंत जो है नॉमिनी को दे दिया जाता है। किसी भी तरीके की कागज कार्रवाई नहीं होती, ऑनलाइन जो है सारा काम हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि आप PF account के अलावा दूसरी जगह भी अगर कोई अकाउंट ओपन कर रखा है, जैसे कि ppf account ओपन कर रखा है, आरडी कर रखी है, या फिर आपने जो है एलआईसी ले रखी है, या फिर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, तो सब जगह अपना नॉमिनी जरूर ऐड कीजिएगा। तो बस आज की वीडियो में यही जानकारी शेयर करनी थी। बाकी जो है आपको ये वीडियो कैसी लगी, जो मैंने जानकारी आप सभी के साथ शेयर करी, क्या आपको इनके बारे में पता था या फिर नहीं पता था, पाँच सात सेकंड लगेंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आगे भी इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर।